ये तेंदुआ खाना खाने के बाद अपने नाखूनों की सफाई करता है। पीछे बैठा गुल्लू नाम का ये साई अपनी ताकत को दिखाने तेंदुए के पीछे पीछे यहाँ तक आ जाता है। तभी गुल्लू मर्दानी आवाज में तेंदुए को बोलता है, तूने उस खरगोश को मार के अच्छा नहीं किया, हिम्मत है तो मुझे छू के बता। धमकी देते ही गुल्लू अपना मुंह पश्चिम दिशा की ओर करता है ताकि उसके कांटे तेंदुए की तरफ रहे, लेकिन तेंदुआ उसको कोई रिएक्शन नहीं देता। गुल्लू फिर से तेंदुए के पास आके बोलता है, अगर तू मेरे सामने आया तो गोबर में झाड़ू डुबो डुबो के मारूंगा। गुल्लू का ये गोबर वाला प्लान भी फेल हो जाता है। तभी गुस्से में एक बार फिर से गुल्लू बोलता है, क्या रे हाइना जैसी शक्ल वाले, तू तो उस खरगोश के पीछे कुत्तों की तरह भाग रहा था और मेरे से इतनी फटी जा रही है तेरी, जब तक तू मुझे नहीं छुएगा तब तक मैं काले साए की तरह तेरे पीछे पीछे आऊंगा। तभी तेंदुआ मन में सोचता है, ये तो साला काले प्रेत की तरह मेरे पीछे ही पड़ गया, भलाई इसी में होगी कि मैं इसको छू डालूं। जैसे ही तेंदुआ गुल्लू को छूता है, गुल्लू के कांटे तेंदुए के पैर में चुभ जाते हैं। तभी गुल्लू बोलता है, अब पता चल गया ना तुझे मेरी ताकत के बारे में, खबरदार अगर आगे से मेरे इलाके में किसी जानवर को मारा तो।